हेलो गाइस, आप सभी लोगों का एक बार फिर से स्वागत है हमारे नई वीडियो में। आज इस वीडियो में बात करेंगे DREAM11 ECC की जो T10 series चल रही है, यानी यूरोपियन क्रिकेट चैंपियनशिप की जो सीरीज चल रही है, इसके ग्रुप सी के मैच स्टार्ट हो रखे हैं। तो इसके क्वालिफायर फर्स्ट मैच के बारे में अपन बात करेंगे, ठीक है। मैच खेला जाएगा स्पेन और बेल्जियम के बीच। जो भी टीम जीतेगी वो सीधे फाइनल में जाएगी और जो हारेगी उसको क्वालिफायर टू में एक और मौका मिलेगा फाइनल में जाने का, ठीक है। मैच की टाइमिंग छह बजे है, आज ही के दिन 11 अक्टूबर 2024 आज की डेट है। वेदर की बात करें, वेदर क्लियर है, बारिश के कोई भी चांस नहीं है। वेन्यू देखे, काटमा ओवल काटमा में मैच है तो आज का इसी वेन्यू पर है। पिच रिपोर्ट की बात करें तो एक बैलेंस पिच है, बैटर को यहाँ पर मदद है और पेस बॉलर को भी थोड़ा बहुत एडवांटेज मिलती है, ठीक है। एवरेज स्कोर की बात करें तो 120 से लेकर 130 का बन रहा है। और वेन्यू रिकॉर्ड की बात करें तो इस वेन्यू पर इस सीरीज के पिचासी मैच कंप्लीट हो चुके हैं, जिसमें से 40 मैच जीती है बैटिंग फर्स्ट करने वाली टीम और 45 मैच जीती है बैटिंग सेकंड करने वाली टीम, यानी बैटिंग सेकंड वाली को इस वेन्यू पर अच्छी खासी एडवांटेज है, ठीक है। पहले बात करते हैं अपन पहली टीम स्पेन की। तो वीडियो को आप पूरा देखना बिना स्किप करें, ताकि दोनों टीमों के बारे में आपको डिटेल में जानकारी हो जावे, कौन सी टीम मजबूत है, कौन सी टीम वीक है, किस प्लेयर को लेना है, किसको ड्रॉप करना है, किसको कैप्टन बनाना है, किसको वाइस कैप्टन बनाना है, उन सभी चीजों के बारे में आपको डिटेल में जानकारी हो जाएगी। स्पेन ने इस टूर्नामेंट में चार मैच खेले हैं, तीन मैच जीती है और एक मैच इनकी टीम हारी है। अच्छी टीम है, अच्छे खासे प्लेयर है और लास्ट मैच जो खेला गया बैटिंग ऑर्डर हमने उसी के हिसाब से सेट करा है। पहला प्लेयर है डैनियल डॉयल काले, जिसने इस टूर्नामेंट, अब इस टूर्नामेंट की परफॉर्मेंस मैंने लिखी है आरएफ। आरएफ का मतलब होता है रिसेंट फॉर्म, जो इसी टूर्नामेंट की है सभी प्लेयरों की। तो डैनियल काले ने इस टूर्नामेंट के चार मैच में एक सौ अट्ठावन रन बनाए। इंपॉर्टेंट प्लेयर है, शानदार बैटिंग करता है और इस प्रकार की बड़ी सीरीजों में अच्छा खासा अच्छी खासी पारियां खेलता है, ठीक है। इस टीम की तरफ से कैप्टन वाइस कैप्टनसी का बहुत अच्छा चॉइस है। और ओवरऑल रिकॉर्ड की बात करें तो बहत्तर मैच में उन्नीस सौ बयासी रन है, तैंतालीस की एवरेज से। दस ओवर की गेंदबाजी, तीन विकेट लिए, बॉलिंग कम करवाता है लेकिन बैटिंग जबरदस्त करता है। इसके बाद है यासिर अली, जिसने चार मैच में मात्र तिरपन रन बनाए, ठीक है। कुछ खास बैटिंग नहीं करी है, ट्राई करना हो तो कर सकते हो, वरना ड्रॉप भी कर सकते हो, कोई रिस्क नहीं होगा, ठीक है। ओवरऑल रिकॉर्ड 116 मैच में उनतीस सौ तिरपन रन, पैंतीस की एवरेज से, 115 ओवर की गेंदबाजी, अट्ठावन विकेट लिए। ईसीसी का जब बड़ा टूर्नामेंट होता है तो परफॉर्मेंस इसकी डाउन रहती है। नंबर तीन पर है आवेश अहमद, जिसने तीन मैच में मात्र सात रन बनाए, इसने भी कुछ खास बैटिंग नहीं करी। ओवरऑल रिकॉर्ड 133 मैच में 2640 रन बनाए, 25 की एवरेज से, 10 ओवर की गेंदबाजी, पांच विकेट लिए। इसके बाद है क्रिश्चियन मनोज मिल्स, जिसने चार मैच में 110 रन बनाए। बैटिंग फर्स्ट में आपके लिए कंपलसरी प्लेयर है, बिल्कुल ट्राई कर सकते हो, अच्छी बैटिंग करता है। और रिकॉर्ड भी देखें तो बासठ मैच में 808 रन है, तेईस की एवरेज से, तीन ओवर की गेंदबाजी, एक विकेट और ईसीसी के टूर्नामेंट में अच्छा परफॉर्मेंस करता है, ठीक है। तो क्रिश्चियन मनोज मिल को भी ग्रैंड लीग में कुछ टीम में आप ट्राई कर सकते हो। इसके बाद है हमजा सलीम दार, जो इस मैच में सीबीसी का चॉइस है, क्योंकि बैटिंग भी कर रहा है, साथ ही आपको दो ओवर की मिडल ओवर्स में गेंदबाजी देगा। इस टूर्नामेंट के चार मैच में बल्लेबाजी से तो मात्र अट्ठारह रन बनाए, लेकिन आठ ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए सात विकेट लिए। विकेट टेकर गेंदबाज है, बैटिंग भी जबरदस्त करता है और बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकता है। मिडल ओवर्स में गेंदबाजी कराएगा, साथ ही नंबर तीन या चार पर बैटिंग देगा। ओवरऑल रिकॉर्ड भी शानदार है, 148 मैचों का अनुभव है, चार एक सौ उनपचास रन बनाए अड़तीस की एवरेज से, 231 ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए 116 विकेट लिए। इसके बाद है मोहम्मद इंसान, जिसने चार मैच में मात्र तैंतालीस रन बनाए। या ईसीसी के बड़े टूर्नामेंट में परफॉर्मेंस नहीं दे पाता है, क्योंकि बैटिंग लेट मिलती है इसलिए परफॉर्मेंस नहीं निकाल पाता, और जब दूसरे क्लब के मैच होते हैं तो इसको ओपनिंग का मौका मिलता है, इस वजह से इसका एवरेज एवरेज अच्छी रहती है। ओवरऑल रिकॉर्ड एक सौ चौरासी मैचों का अनुभव है टी टेन के, चार हज़ार नौ सौ दस रन बनाए अड़तीस की एवरेज से, सात ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए तीन विकेट लिए। बैटिंग के साथ साथ आपको विकेट कीपिंग के पॉइंट भी दे सकता है। इसके बाद है सिराज इकबाल, चार मैच में सत्रह रन बनाए, आठ ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए छह विकेट लिए। यह आपको स्टार्टिंग ओवर्स में गेंदबाजी देगा, बिल्कुल पिक कर सकते हो, लेकिन सामने वाली टीम भी अच्छी है, ठीक है, ओपनर प्लेयर अच्छे है और ये स्टार्टिंग ओवर्स में गेंदबाजी डाल रहा है, तो ट्राई करना हो तो कर सकते हो, वरना इसको छोड़ भी सकते हो। कंपलसरी प्लेयर नहीं है कि आपको टीम में लेना ही लेना है। ओवरऑल रिकॉर्ड छत्तीस मैच में छह सौ सत्तावन रन है, बत्तीस की एवरेज से, सत्तावन ओवर की गेंदबाजी, छब्बीस विकेट लिए। इसके बाद है एलिक डेविडसन सोलर, जिसने तीन मैच खेले और तीनों में बैटिंग बॉलिंग नहीं मिली है। विकेट कीपिंग इंसान नहीं यह कर रहा है, ठीक है, तो इसको ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल रिकॉर्ड सात मैच में उनपचास रन है। इसके बाद है मोहम्मद आतिफ, जिसने चार मैच में सात ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए। बॉलिंग कंफर्म दे रहा है, लेकिन विकेट इस प्लेयर को इस टूर्नामेंट में कम मिल रहे हैं, लेकिन प्लेयर शानदार है, मिडल और डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करवाता है। ओवरऑल रिकॉर्ड एक सौ तिहत्तर मैचों में छह सौ छप्पन रन है, तीन सौ आठ ओवर की गेंदबाजी, एक सौ पचपन विकेट लिए। इसके बाद है आदिल राजा, जिसने तीन मैच में पांच ओवर की गेंदबाजी कराई, दो विकेट लिए। स्टार्टिंग ओवर्स में एक ओवर डाल रहा है और डेथ में डाल रहा है, इस वजह से ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल रिकॉर्ड बहत्तर मैच में छियासी रन, एक सौ इकतीस ओवर की गेंदबाजी, साठ विकेट लिए। इसके बाद है मुराद अली, जो बहुत बेहतरीन गेंदबाज है, डेथ ओवर्स में आ रहा है और अच्छे खासे विकेट लेके जा रहा है इस टूर्नामेंट में। तीन मैच में छह ही ओवर कराए, लेकिन विकेट आठ मिले हैं और लास्ट मैच में तो इसको पांच विकेट मिले थे, वो भी इसने आठ ही बॉल कराई थी, ठीक है, एक पॉइंट दो ओवर की गेंदबाजी कराई थी जिसमें इसको पांच विकेट मिल गए थे। तो इंपॉर्टेंट है और बैटिंग बॉलिंग फर्स्ट में आपके लिए सीबीसी चॉइस है। ओवरऑल रिकॉर्ड छप्पन मैच में एक सौ अट्ठावन रन, एक सौ दो ओवर की गेंदबाजी, इक्यावन विकेट लिए। तो यहाँ से जो इंपॉर्टेंट है वो है मुराद अली, आदिल रजा और मोहम्मद आतिफ में से कोई एक प्लेयर आप ट्राई कर लेना। इसके अलावा सिराज इकबाल और हमजा सलीम दार तो कंपलसरी है, क्रिश्चियन मानोज मिल्स और ऊपर से यासिर अली में से कोई एक प्लेयर और डैनियल काले तो आपके लिए कंपलसरी है, ठीक है। इन सभी के अलावा बेंच पर से देख लेते हैं, बेंच पर तीन प्लेयर है, तीनों में से कोई सा भी खेलता है तो उसके स्टैट्स आप वीडियो को पोस्ट करके या फिर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। चार प्लेयर है, पहला प्लेयर है मोहम्मद बाबर, बाबर खान, लॉरेन बर्न्स और क्रिस्टोफर लोपज, ठीक है। इनमें से कोई सा भी खेलेगा तो उसके स्टैट्स आप वीडियो को पोस्ट करके या फिर आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएंगे। अब बात करते हैं अपन दूसरी टीम बेल्जियम की, जिसके भी चार मैच हुए हैं, तीन मैच जीती है और एक मैच इनकी टीम भी हारी है। लास्ट मैच खेला गया उसके हिसाब से हमने बैटिंग ऑर्डर प्लेइंग इलेवन सेट कर रखा है, जो आपस में ही खेला था लास्ट मैच, बेल्जियम और स्पेन के बीच ही दोनों का लास्ट मैच हुआ था, उसमें स्पेन की टीम जीती थी, ठीक है। लास्ट मैच के हिसाब से प्लेइंग इलेवन सेट कर रखा है। ओपनिंग करना आया था बुर्रन नियाज और मंसूर मलंगजाई, ठीक है। पहले बात करते हैं बुर्रन नियाज की, जिसने इस टूर्नामेंट के चार मैच में निन्यानवे रन बनाए। अच्छी बैटिंग कर रहा है, अच्छी स्ट्राइक रेट से रन बनाता है, ट्राई कर सकते हो।
ओवरऑल रिकॉर्ड इकतालीस मैच में चार सौ तिरसठ रन, सोलह की एवरेज से उनपचास ओवर की गेंदबाजी, बाईस विकेट लिए। उसके बाद है मंसूर मलंगजाई, जिसने पहला मैच खेला था लास्ट वाला, एक ओवर की गेंदबाजी कराई, विकेटलेस गया, बल्लेबाजी से जीरो पर आउट हो गया। ओवरऑल रिकॉर्ड सत्रह मैच में पंद्रह की एवरेज से एक सौ उनचालीस रन, एक ओवर की गेंदबाजी, जीरो विकेट लिए। इसके बाद है ओमिद रहीमी, जिसने पहले मैच में अट्ठारह रन बनाए, इसको आप ट्राई कर सकते हो बैटिंग फर्स्ट में। ओवरऑल रिकॉर्ड सैंतालीस मैच में सत्रह की एवरेज से चार सौ सड़सठ रन है। इसके बाद है सरियार भट्ट, सैरी भट्ट भी बोलते हैं, सरियार भट्ट नाम है इसका। चार मैच में पंचानवे रन बनाए, यह एक अच्छा बैटर है और बिल्कुल पिक करना है, विकेट कीपिंग सेक्शन में देखने को मिलेगा। 68 मैच में 1930 रन बनाए, ओवरऑल तैंतालीस की एवरेज से तीन ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए दो विकेट लिए, बिल्कुल पिक करना है, एक्सपीरियंस प्लेयर है और इस प्रकार के टूर्नामेंट में अच्छा परफॉर्मेंस करता है, ठीक है। इसके बाद है साबिर जाखिल, जिसने चार मैच में 25 रन बनाए, दो ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए एक विकेट लिया। ओवरऑल रिकॉर्ड 68 मैच में आठ सौ सड़सठ रन है, 18 की एवरेज से उनतीस ओवर की गेंदबाजी, चौदह विकेट लिए, बॉलिंग कम करवाता और बैटिंग ऑर्डर खूब लेट है। इसके बाद है सिराज शेख, चार मैच में मात्र 19 रन बनाए, ओवरऑल रिकॉर्ड बयालीस मैच में 17 की एवरेज से 409 रन, 20 ओवर की गेंदबाजी, 10 विकेट लिए, तो कुछ खास प्लेयर नहीं है। इसके बाद है खालिद अहमदी, जो आपको कंपलसरी मिडल ओवर्स में गेंदबाजी दे रहा है, चार मैच में सात रन बनाए, आठ ओवर की गेंदबाजी करवाते हुए चार विकेट लिए, मिडल ओवर्स में आएगा, इंपॉर्टेंट प्लेयर होगा, विकेट टेकिंग गेंदबाज है। ओवरऑल रिकॉर्ड भी देखें तो बयालीस मैच में तीन सौ छप्पन रन, अट्ठाईस की एवरेज से, पिचहत्तर ओवर की गेंदबाजी, उनचालीस विकेट लिए, बैटिंग से भी कंट्रीब्यूट कर सकता है, साथ ही बॉलिंग आपको कंफर्म दे रहा है मिडल ओवर्स में। बैटिंग फर्स्ट में आप इसको कैप्टन तो नहीं लेकिन वाइस कैप्टनसी का रिस्क ले सकते हो। इसके बाद है सजाद अहमद जाई, जिसने तीन मैच में स्टार्टिंग ओवर्स में पांच ओवर की गेंदबाजी कराई और एक विकेट लिया, तो इसको अपन ट्राई नहीं करेंगे क्योंकि सामने वाली टीम के ओपनर प्लेयर अच्छे हैं, ठीक है, इसलिए अपन ट्राई नहीं करेंगे। ग्रैंड लीग में कुछ टीम में आप कुछ टीम में ट्राई कर लेना। ओवरऑल रिकॉर्ड तेईस मैच में इकतालीस ओवर चौदह विकेट, बॉलिंग कंफर्म कराता है लेकिन विकेट इस प्लेयर को कम मिलते हैं। इसके बाद है जाकी शाह, जिसने चार मैच में आठ ओवर कराए और सात विकेट लिए, अच्छा प्लेयर है, मिडल ओवर्स में आ रहा है, इस वजह से बिल्कुल पिक करना है। ओवरऑल रिकॉर्ड 26 मैच में 32 की एवरेज से दो सौ तिरपन रन, उनचालीस ओवर की गेंदबाजी, 24 विकेट लिए। इसके बाद है हसन खील इब्राहिम, जिसने चार मैच में सात ओवर की गेंदबाजी कराई है, तीन विकेट लिए, डेथ ओवर्स में गेंदबाजी करा रहा है, कुछ टीम में ट्राई करना है। ओवरऑल रिकॉर्ड देखें तो अवेलेबल नहीं है। इसके बाद है अब्दुल जबर जबर खिल, जिसने चार मैच में सात ओवर की गेंदबाजी कराई, चार विकेट लिए, स्टार्टिंग ओवर्स में आ रहा है, ट्राई नहीं करना है। ओवरऑल रिकॉर्ड चौदह मैच में बीस ओवर छह विकेट। यहाँ से जो अच्छे प्लेयर है वो है हसन खिल इब्राहिम और अब्दुल जबर जबर खिल में से कोई एक प्लेयर को आपको ट्राई करना है, वो भी बॉलिंग फर्स्ट में। बैटिंग होती है तो आप दोनों को ड्रॉप कर देना। इसके अलावा जाकी शाह कंपलसरी है, सजाद अहमद जाई और खालिद अहमदी में से कोई एक प्लेयर, बैटिंग होती है तो खालिद अहमदी को ट्राई करना, ठीक है। और बॉलिंग होती है तो साजद अहमद डाई को ट्राई करेंगे। इसके अलावा ऊपर से देखें तो सरियार भट्ट और उम्मीद रहीमी और भुर्रन नियाज, इनमें से कोई दो प्लेयर आप ट्राई कर लेना, ठीक है। इन सभी के अलावा बेंच पर तीन प्लेयर है, तीनों में से कोई सा भी खेलता है तो उसके स्टेट्स आप वीडियो को पोस्ट करके देख सकते हो। मोहम्मद मुनीब, अली रजा और अदनान रजा, उम्मीद है कि दोनों के दोनों प्लेयर खेलेंगे, मोहम्मद मुनीब और अली रजा, क्योंकि लास्ट मैच एक्सपेरिमेंट का मैच था, क्योंकि क्वालिफाई कर चुके थे इसलिए एक्सपेरिमेंट हुआ था, रेस्ट दिया था इन प्लेयरों को, लेकिन इस मैच में उम्मीद है कि इनको वापस मौका मिलेगा, ठीक है। तो इनके स्टेट देख सकते हो, टेलीग्राम पर भी मिल जाएंगे। अब दोनों ही टीमों के स्टेट्स और परफॉर्मेंस के मुताबिक मैंने एक डेमो टीम बना रखी है। विकेट कीपिंग सेक्शन से मैंने लिया है सहरी भट्ट, सरियार भट्ट को। बैटिंग सेक्शन से बी नियाज, डैनियल काले, क्रिश्चियन मानोज मिल्स को लिया है। ऑलराउंडर सेक्शन से यासिर अली, सिराज इकबाल, हमजा सलीम दाल और खालिद अहमदी। बॉलिंग सेक्शन से जाकी शाह, मोहम्मद आतिफ और मुराद अली। कैप्टन हमजा सलीम दार को बनाया है, वाइस कैप्टन डैनियल काले को बनाया है। यह टीम मैंने बैटिंग फर्स्ट स्पेन की तरफ से बनाई है कि स्पेन की अगर बैटिंग फर्स्ट होती है तो अपन यह टीम रखेंगे, ठीक है। तो फिलहाल के लिए डेमो टीम आप सेव कर लो। डेमो टीम है, फाइनल टीम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको इस टूर्नामेंट से रिलेटेड सारे वीडियो मिल जाएंगे। और कल से ग्रुप डी के मैच स्टार्ट हो रहे हैं, नई टीमें हैं तो आपको हमारे चैनल के साथ जुड़ने से अच्छी खासी हेल्प हो सकती है। धन्यवाद।